जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H.S bharadwaj YouTube channel पर। दोस्तों, सुबह के समय अगर आपको यह पाँच संकेत दिखाई दें तो आप बहुत ही भाग्यशाली व्यक्ति हैं। शीघ्र ही आपका समय बदलने वाला है। हम सभी के जीवन में कई बार ऐसी चीजें होती हैं जिन्हें हम चाहकर भी नहीं दिख पाते। धार्मिक मान्यताओं में कुछ ऐसे ही संकेत हैं जिनका घटित होना बहुत ही अच्छा माना जाता है। ये संकेत हमें कई माध्यमों से मिलते हैं। कई बार हमें ये चीजें सपने के माध्यम से या पक्षियों के माध्यम से, किसी विशेष व्यक्ति के माध्यम से मिलती हैं। कुछ सपने में ऐसे ही होते हैं जो पहले भी आपको दिखाई देते होंगे, लेकिन आप उनका अर्थ नहीं समझ पाते। अगर आपको यह स्वप्न संकेत या रियल में आपको दिखाई दें, आप विशेष ही भाग्यशाली व्यक्ति हैं। दोस्तों, सबसे पहला, अगर आपको स्वप्न में अपने इष्ट देव के दर्शन दिखाई दें, आप अपने इष्ट देव की प्रतिदिन पूजा करते हैं, प्रतिदिन इष्ट देव दिखाई देते हैं, आप उनके सामने दीपक जलाते हैं, तो आप बहुत ही भाग्यशाली व्यक्ति हैं। अगर आप स्वप्न में सोते हुए इष्ट देव के दर्शन कर रहे हैं और उनके सामने जला हुआ दीपक अगर आप देखते हैं तो समझ लीजिए आप बेहद ही भाग्यशाली व्यक्ति हैं। अगर ऐसा स्वप्न आपको दिखाई दे तो आपका समय जल्दी ही बदलने वाला है। सुबह के समय अगर सबसे पहले आपके कानों में शंख या घंटी की ध्वनि दिखाई दे, शंख की ध्वनि सुनाई दे, घंटी की ध्वनि सुनाई दे, तो आप बेहद ही भाग्यशाली व्यक्ति हैं। शीघ्र ही आपका समय बदलने वाला है और भगवान विष्णु आपसे विशेष प्रसन्न हैं। अगर आपको सुबह के समय ऐसे ध्वनि दिखाई देती, सुनाई देती है और आपको भगवान की तस्वीर दिखाई दे सुबह सुबह, तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। माना जाता है कि जैसे ही आप सुबह उठें तो सबसे पहले अपने इष्ट देवता के दर्शन करने चाहिए। यह बेहद ही शुभ माना जाता है। आपके द्वार पर गाय का आना बेहद ही शुभ माना जाता है। दूसरा सबसे शुभ संकेत है, अगर आपके द्वार पर गाय आती है, यह बेहद ही शुभ संकेत माना जाता है। अगर आपके द्वार के सामने आकर रमाने लगे गाय माता, तो समझ लीजिए निकट भविष्य में धन की प्राप्ति होने वाली है। किसी कन्या अथवा महिला को स्वप्न में नृत्य करते हुए मयूर दिखता है तो ये बेहद ही शुभ माना जाता है। माना जाता है आपका समय शीघ्र ही बदलने वाला है। सपने में सारस पक्षी को देखना यह संकेत करता है कि आने वाले कुछ ही दिनों में आपको विशेष धन प्राप्ति होने वाली है। अगर आपके घर पर तोता उड़कर आ जाए और घर के मेन गेट पर बैठ जाए तो समझना आपका भाग्य चमकने वाला है। दरअसल घर में तोते का आना बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। धन वर्षा के साथ साथ ऐसी घटनाओं को सौभाग्य से जोड़ा जाता है। यदि सुबह के समय आपके दरवाजे पर प्रतिदिन गौ माता आती है तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है।
दोस्तों, सुबह के समय अचानक आपके द्वार पर कोई साधु आ जाए और वह भिक्षा माँगता है, आप अन्न देते हैं, वह प्रसन्न होकर के, खुश होकर के जाता है तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। अगर आप सुबह के समय नारियल या कलश के, पूजा के कलश का दर्शन करते हैं, जैसे आप पुण्य कर रहे हैं, किसी के यहाँ पर पूजा हो रही है, आप वहाँ दर्शन कर रहे हैं, तो ये बेहद ही शुभ माना जाता है। अगर ऐसे संकेत आपको दिखाई दें तो आप बेहद ही भाग्यशाली व्यक्तियों में से एक हैं। ऐसा स्वप्न किसी किसी व्यक्ति को ही आते हैं। दोस्तों, अपने इष्ट देवता के दर्शन करना या दरवाजे पर गाय साधु का आना बेहद ही शुभ माना जाता है। अगर ऐसे स्वप्न या रियल में आपको दिखाई दें तो बेहद ही शुभ माना जाता है। दीपक का दिखना भी बेहद ही शुभ है। स्वप्न में अगर दीपक दिखाई दे तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। ज्योतिष में कई चीजों को विशेष मान्यता दी जाती है। यदि आपको रास, जाते हुए रास्ते में धन गिरा हुआ मिले तो इसके विशेष अर्थ माने जाते हैं। यदि आपको स्वप्न में चावल के दर्शन होते हैं और आप चावल दान करते हैं तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। माना जाता है कि आपका समय शीघ्र ही बदलने वाला है। वही आपको अगर स्वप्न में सुबह के समय डमरू दिखाई दे तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। आपको तुरंत ही भगवान शिव जी को डमरू अर्पण करके आना चाहिए। इससे आपका समय जल्दी बदलेगा, आपके घर में खुशियाँ आएँगी, जो आप चाहोगे वह आपको प्राप्त होगा। वही सुबह के समय अगर सोमवार के दिन सुबह सुबह आपको शिव जी के दर्शन होते हैं तो आप बेहद ही भाग्यशाली व्यक्तियों में से एक हैं। जल्द ही आपका समय बदलेगा और भगवान शिव की कृपा से आपके प्रत्येक कार्य बनने शुरू हो जाएँगे। यह बेहद ही शुभ माना जाता है अगर आपको शिवलिंग के दर्शन होते हैं। तो इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।